नमस्कार दोस्तों लाइव जनादेश मापका सुवागत है मैं देवेंदर चौहान आपके बीच एक बड़ी महत्पून और मनुरेंजन अटपटी चटपटी एक ऐसी खबर लेकर रहा हूं जिसको सुनकर और देखकर आप दंग रह जाएंगे मैं बता रहा हूं कि एक बखरा दिन में आदा लिटर दूद भी दे रहा है और डेड़ साल की उमर में तेरह बच्चों का बाप बना है और मालिक उसका एक करोड रूपिया मांग रहा है क्या आपने दूद दिने वाले बखरे के बारे में सुना है जी हां सारनपुर से 15 किलो मेटर की दूर मुगल माजरा में एक बखरा दूद देता है वह पूरे दिन में आधा लिकर से ज़ादा दूद देता है बखरे का नाम कालू है और गेड़ साल का वो है जिसमें सब्सक्राइब लिखर्वार्यियू, पर दोड़ा रहता है इरसाद जीस तरीके से बकरी पालन और बकरा पालन करता है वहीं उसने एक हरतंगेज बात बताई है कि उसके पास एक कालू नाम का बकरा है जिसने डेर साल की उमर में 13 बच्चों का बाप बन चुका है वो दूद देता है और उसकी कीमत वो अब मांग आप पक्राइज करोड रूपिया आए सुनाते हैं इरसाद ने क्या कहा अपना बताना है जी इसाद कहा के रहने वाले आप गौंगल मज्रा यह आपको बकरा दूद कब से दे रहा है एक साल से इसका नाम क्या है क्या इसकी खूविया है बस कुब यह तो इसके एक बकरी भी दना रहा रो दूद भी दे रहा अगर कोई आप से बकरा यह खरीदना चाहे तो आप कितने का बेचेंगे एक करोड का दे देंगे जी ऐसी क्या खासियत है इसमें खासियत है इसमें खास अधी के बच्चा आपर दे सके इसे जौमिंस बड़ा देेंगे बच्चा देदगा बकरी bra ll दूद भी दे रहा मिं इसके डाईट क्या है कि डाउप्ला खिलाते है इसके दणा घ्ञतने चटना नाज तेल इन्साद ने करोड रुपया मांगा है कालू नाम का बकरा उसके पास है देड़ साल में तेरा बच्चों का पिता है और वो दूद भी देता है यानि इसे कुद्रत का चमतकार कहें या फिर कुछ अलग कहें क्योंकि जिस तरीके से कालू नाम का बकरा है ये महा सारनपुर छे या उसके बारे में जानने के लिए क्योंकि वो दूद भी देता है और तेरा बच्चों का बाब भी है और उचाई में भी तीन फुट के आस्वास उसकी हाइड है लंबा चोड़ा जही कालू नाम का बकरा है यानि वहां छेतर में चर्चागा भी से है और जो इसका मालिक ह इसकी कीमत मांग रहा एक करोड रूपिया अब देखते हैं एक करोड रूपे में कालू इसको किसको बेचेगा कौन इसका खरिदार होगा कौन नहीं ये वक्त बताएगा कैमरा से योगी तैसीम के साथ मैं देवंदर चोहान लाइव जनादेश सारणफूर